Good morning students, welcome to online classes. Last lecture में हमने देखा था डेस्कटॉप स्क्रीन क्या होती है, आइकन्स क्या होते हैं, टास्क बार क्या होती है। ये जो सबसे नीचे वाली बार है वो टास्क बार थी, और टास्क बार पे जो ऑप्शंस थे इनके बारे में हमने लास्ट क्लास में समझा था। आज की क्लास में हम थोड़ा सा ये देखते हैं कि जो आइकन्स हैं डेस्कटॉप आइकन्स, इन डेस्कटॉप आइकन्स का जो बाय डिफॉल्ट आइकन्स हैं इनका काम क्या है, इनका यूज़ क्या है। तो जो सबसे पहला जो इम्पोर्टेंट आइकन होता है डेस्कटॉप का वो है ये दिस पीसी। अब ये दिस पीसी का मतलब क्या है? दिस पीसी का मतलब है जो आपका लैपटॉप है या डेस्कटॉप है या आपका स्मार्टफोन है, इन सभी का जो मेन पार्ट है, जो इसकी हार्ड डिस्क है, उसके बारे में इस दिस पीसी के अंदर बताया जाता है कि क्या है ये, ठीक है। जैसे अब इस दिस पीसी जो फोल्डर है, ये आइकन है, इसको ओपन करने के दो तरीके हैं। पहला है माउस का लेफ्ट क्लिक करके, डबल लेफ्ट क्लिक करके डायरेक्ट खोल सकते हैं, और माउस का राइट सिंगल क्लिक करके आप इसमें एक लिस्ट आती है, उसमें ओपन ऑप्शन आता है, उसके द्वारा। अब हम देखेंगे इसको। जैसे ये जो मैंने है माउस पे, ये माउस का राइट क्लिक किया है इस पे मैंने, ठीक है। अब जैसे ही मैं इस दिस पीसी पर माउस का राइट क्लिक करता हूं, एक ये आपके पास देखा होगा आपने, दिख रहा है स्क्रीन पर, ये एक window ओपन हुई, एक मेनू ओपन हुआ जिसमें कुछ ऑप्शन आ रहे हैं, जैसे ओपन है, पिन टू क्विक एक्सेस है, मैनेज है, पिन टू स्टार्ट है, मैप है, ये कुछ ऑप्शन है। तो और एक ये डिलीट है, रीनेम है, प्रॉपर्टी है, ये ऑप्शन है। इनमें से जैसे ही मैं ओपन ऑप्शन पर क्लिक करता हूं तो हमारा जो ये पीसी है ये ओपन हो जाता है, ठीक है। अब ये जो आइकन है ये ओपन हुआ है। अब इस आइकन में आप देख सकते हैं, ये मैंने इसके द्वारा इसको छोटा और बड़ा कर सकते हैं हम किसी भी आएगी इसको window को। अब ये जो window ओपन हुई है, ये इस window को जिस पे हम अभी काम कर रहे हैं इसे कहते हैं एक्टिव window. क्या कहते हैं students? Active window. Active window क्यों कहते हैं इसे? क्योंकि इस window पर हम प्रेजेंटली वर्क कर रहे हैं, एक्टिव हैं, इसलिए इसे एक्टिव window कहा जाता है, ठीक है। अब इस एक्टिव window में जो सबसे ऊपर आप देख रहे हैं, ये जो सबसे ऊपर बार है, ठीक है, ये इसको हम क्या कहते हैं? टाइटल बार, ठीक है। अब ये जो क्या है? टाइटल बार। इस टाइटल बार में यहाँ पे टाइटल लिखा होता है। जैसे हमने दिस पीसी नाम का एक आइकन खोला था तो यहाँ पे देखिए टाइटल के रूप में क्या आ गया, दिस पीसी आ गया। इसी टाइटल बार पर यहाँ पर ये कंट्रोल ऑप्शन होता है, कंट्रोल आपका बटन है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर ये आपका customise quick access toolbar है, जिस पर आप क्लिक करेंगे तो देखें इसमें क्या आएगा, undo, redo, delete, property, new folder, rename, ये कुछ ऑप्शन है, ये इसके कस्टमाइज मेनू है। इसी टाइटल बार पर आप देखेंगे अब यहाँ पर राइट साइड में तीन बटन होते हैं, तीन ऑप्शन होते हैं। First minimise, second maximise, and third close. अब जैसे मिनिमाइज पे अगर मैं करता हूँ तो जैसे मिनिमाइज करता हूँ तो हमारा जो यहाँ पे ये window है, एक्टिव window, ये यहाँ से हटके कहाँ चली जाएगी, टास्क बार पर। कहाँ चली जाएगी, टास्क बार पर। अब ये देखें, अभी टास्क बार पर मैंने आपको इस आइकन के बारे में बताया था, इस आइकन पर चली जाएगी। यहाँ पर जैसे देखें यहाँ पे आ गई। अब जैसे मैं इस पर क्लिक करूंगा तो वापस हमारी ओपन होकर सामने आ जाएगी, ठीक है। इसके बाद जो ऑप्शन था वो है हमारा ये मैक्सिमाइज। अब इस बटन के द्वारा जो ये एक्टिव window है इसको आप छोटा या बड़ा कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर मैंने क्लिक किया, देखो छोटा हो गया। अब मैं दोबारा इस पर क्लिक करूंगा तो ये बड़ी हो जाएगी window, ठीक है। अब जो थर्ड ऑप्शन था ये है क्लोज। इस क्लोज के द्वारा हम क्या कर सकते हैं, इस window को क्लोज कर सकते हैं। जैसे मैंने इस पर क्लिक किया तो क्या हो गया, ये क्लोज हो गई, ठीक है, बंद हो गई। अब ये तो था हमारा पहला ऑप्शन। अब हमारा दूसरा ऑप्शन है, जैसे इस window पे हम अगर ये मान लीजिए माउस का डबल क्लिक करते हैं लेफ्ट, ठीक है, दो बार मैंने क्लिक किया तो ये डायरेक्ट window को ओपन करता है माउस के डबल क्लिक से, ठीक है, डबल क्लिक से। अब ये हमने टाइटल बार पढ़ा, उसके बाद जो दूसरी बार है वो है मीनू बार, ठीक है, मीनू बार। अब इसमें देखें मीनू ऑप्शन है कुछ, यहाँ पे फाइल है, ठीक है, कंप्यूटर है और व्यू है, तीन मीनू आइटम है। ये क्या कहलाते हैं, मीनू आइटम्स। अब जैसे ही मीनू आइटम्स पे क्लिक करते हैं तो आपकी एक मीनू ओपन होता है। मीनू आइटम पे क्या होता है, मीनू ओपन। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है, पहला है ओपन न्यू window. आप अगर नई window खोलना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करें। अब इसमें दो ऑप्शन है, देखें, ओपन न्यू window या फिर open new window in the in new process, नई प्रोसेस के साथ, ठीक है। ये आपका एक है ओपन कमांड प्रॉम्प्ट है, इसमें डेस्कटॉप है, डॉक्यूमेंट है, डाउनलोड है, पिक्चर्स है। जो भी आपने अभी तक करंट window आपने एक्टिव की है, जो ओपन किया है, करंट काम किया है, वो सब इसमें आता है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका ओपन window, ठीक है, पावर सेल। पावर सेल में भी जैसे आपने जो भी अभी करंटली यूज किए, जैसे मैंने आपको बताया था, ये उसी तरह से है, ये कस्टमाइज रूप में बताता है, ठीक है। फिर है चेंज फोल्डर। अगर आप किसी फोल्डर को चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पे देखें फोल्डर ऑप्शन आ गया आपका, वो खुल गया। आप चाहते हो किसी को चेंज करना तो इसमें आप उसको चेंज कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट ऑप्शन है इसमें क्लोज। अब जैसे ही आप इसमें क्लोज दबाएंगे तो क्या होगा, ये हमारी window जो है वो क्लोज हो जाएगी पूरी तरह से, ठीक है। ये आपका पहला ऑप्शन था मेनू बार का फाइल। दूसरा है कंप्यूटर। जैसे ही आप इस कंप्यूटर ऑप्शन पर क्लिक करते हैं, देखें आपके पास ये कंप्यूटर ऑप्शन के कुछ आए ऑप्शंस हैं वो ओपन हो चुके हैं। जैसे प्रॉपर्टी है, ओपन है, रीनेम है, एक्सेस मीडिया है, कौन सा मीडिया आप ओपन यूज़ कर रहे हैं, मैप नेटवर्क है, ये सब आपके कंप्यूटर के कुछ ऑप्शंस हैं जो यहाँ पे शो होते हैं। फिर है व्यू। व्यू में जैसे आप क्लिक करते हैं तो क्या होगा, यहाँ पे ये बताएगा किस तरह से आप इस window को देख सकते हो अलग अलग व्यू से। जैसे टाइटल है, स्मॉल आइकन्स के रूप में देखें, यहाँ ऑप्शन शो चेंज हो गया है, ये एक्स्ट्रा लार्ज है तो ये देखें सारा बड़े बड़े आपके ऑप्शंस हो गए हैं, ठीक है। यहाँ पे भी देखें ये आइकन्स के रूप में आ रहा है, ये लिस्ट के रूप में आ रहे हैं, ये आपके कंटेंट्स के रूप में आ रहे हैं। तो ये आप क्या कर सकते हो, इस window की सेटिंग को इस व्यू ऑप्शन के द्वारा देख सकते हो अलग अलग तरीके से। अगर जैसे यहाँ पर है मल्टीमीडिया मीडियम है तो मीडिया हो गया, ये डिटेल फॉर्म में है तो आप डिटेल में देखना चाहते हो, डिटेल में जैसे यहाँ पे देखें आप, ये आपकी जो हार्ड डिस्क हैं उसकी जो ड्राइव है उनके नाम आ गए, ठीक है, लोकल इनके नाम आ गए, इनकी जीबी आ गई, कितनी जीबी आप यूज़ कर चुके हो, कितनी जीबी आपकी टोटल इसकी मेमोरी है, ये सब इसके द्वारा आप चेंज कर सकते हो। ये ग्रुप बाय है, अगर आप ग्रुप बनाना चाहते हो ग्रुप में बन जाएगा, ठीक है। ये सब आपका मेनू बार के ऑप्शन में आता है। ये आपकी एड्रेस बार है, इस एड्रेस बार में उसका एड्रेस होता है कि कौन सी जगह पे आपका कौन सा आइटम सेव है। अब इस window में दो पार्ट होते हैं, एक होता है आपका लेफ्ट, ये आपका ऑप्शन पार्ट होता है और ये आपका डिटेल पार्ट होता है। अब जैसे आप मैंने यहाँ पे ये खोल रखा है, अब इस जो पार्ट है आपका ऑप्शन पार्ट है, इसमें जैसे यहाँ पर ऑप्शन दे रखे हैं डेस्कटॉप, जैसे आप डेस्कटॉप पे क्लिक करेंगे तो जो डेस्कटॉप पर जो हमारा सारा डाटा है वो आपका इस डिटेल पार्ट में ओपन हो जाएगा। जैसे यहाँ पर है डाउनलोड, जैसे डाउनलोड पे क्लिक करूंगा तो जो जो फाइलें डाउनलोड कर रखी हैं वो सारी फाइलें आपकी दिखाई देंगी। पिक्चर, जितनी पिक्चर्स हैं आपकी उसमें सेव हैं वो सब आएंगी, ठीक है। तो ये, और यहाँ पे देखें यहाँ पे ड्राइव बता रहा है, जैसे आपकी जो कंप्यूटर यहाँ पे सी ड्राइव है तो सी ड्राइव पे जैसे क्लिक करूंगा तो सी ड्राइव का ऑप्शन आपके सामने आपको हो जाएंगे। डी ड्राइव है तो डी ड्राइव का ऑप्शन आ जाएंगे। तो जितनी भी ड्राइव्स हैं वो सारी यहाँ पर शो होती हैं इसमें, ठीक है। जैसे अभी हमने आपको थोड़ी देर पहले ऑप्शन देख रखे तो यहाँ पे सी ड्राइव है, ठीक। तो ये आपकी क्या है, लेफ्ट पार्ट है जिसमें आपके ऑप्शंस आते हैं और राइट पार्ट में आपके डिटेल आती है। जैसे आप देखें एड्रेस बार मैंने आपका आपको बताया था, इसमें दिस पीसी के अंदर अभी हमने क्या यूज कर रहे हैं, लोकल डिस्क सी, तो लोकल डिस्क को डिस्क्राइब कर रहा है। ओके स्टूडेंट, तो ये मैंने आपको अभी पहला आइकन आपको समझाया, ये this PC या जिसे हम my computer icon भी कहते हैं। आगे की क्लास में हम इसको और डिटेल में पढ़ेंगे। Thank you.